आपने वो लतीफ़ा तो सुना होगा सर्दी को लेके कि हेलीकॉप्टर में बैठा हुआ था, इसे सर्दी लगी तो इसने पंखा बंद करवा दिया, फौत हो गया और जन्नत में चला गया। जन्नत में जाके हुरों ने मोर पंख से हवा दी, फिर सर्दी लगी, वहाँ पे भी मर गया। तो मेरा वही हिसाब समझें, इन्हीं में सर्दी लगती है। और ये बात बताने का मकसद ये है कि मैं आपको एहसास दिला सकूँ कि मुझे सब्सक्राइब करें। मैं कितनी मुश्किल से ये सफ़र तय कर रहा हूँ, मैं जानती है, मेरा रब जानता। Grip on trip का नया एपिसोड है और आज हम बर्फ़बारी देखने पहुंच गए हैं अयूबिया चेयर लिफ्ट पे। और स्टार्ट भी चेयर लिफ्ट से कर रहे हैं क्योंकि हम थोड़े लेट हो गए थे और अंधेरा बढ़ता जा रहा है और बर्फ़बारी भी स्टार्ट हो गई है। प्लान क्योंकि एकदम से बना था तो वेदर फोरकास्ट देखी है तो अयूबिया में बर्फ़बारी का सीन लग रहा था। ये आप देख रहे हैं थोड़ी थोड़ी स्टार्ट हो गई है, तो इंशाल्लाह काम बढ़ेगा। वो तो बहुत ही हो गई। तो अल्हम्दुलिल्लाह फाइनली जो हमने फोरकास्ट देखी थी वो बिल्कुल ठीक थी। और अभी हम टॉप पे जा रहे हैं, अल्लाह करे थोड़ी सी रोशनी रहे हमारे जाने तक तो हम कुछ रिकॉर्ड कर सकें, कुछ टिकटॉक बना सकें और कुछ अपनी स्टोरीज शोरीज छाप देना है शोखे होके। और अभी बर्फ़ वैसे काफ़ी पड़ चुकी है ऑलरेडी।
मैं अपनी स्टोरी दिखा कर ऐसे बात।
तो grip on trip के एपिसोड में मेरे साथ रहिएगा। ऊपर हम टॉप पे जा रहे हैं और इंशाल्लाह ये बर्फ़ हमें और मिलने वाली है, तो बड़ा मज़ा आने वाला है।
मैं अपनी स्टोरी दिखा कर ऐसे बात।
मेरा पर्सनली बात साहब ये मानना है कि जो चीज़ें अनप्लान होना वो ज़्यादा अच्छी हो जाती हैं। बिल्कुल ऐसा ही है ना। अभी हम बस बैठे हुए थे और चांस लेके निकले हैं कि चलो चलते हैं, अयूबिया में आ रही है फोरकास्ट ना, मुझे वहाँ का एक बंदा भी बता रहा था कि आज वहाँ पे होगी, तो हम निकले हैं। आए थोड़ा लेट हैं तो, लेकिन कोई नहीं, बर्फ़ हमें यहाँ पे मिल रही है अल्हम्दुलिल्लाह। अभी चल के ऊपर के निज़ाम देखते हैं, टॉप पे क्या निज़ाम चल रहा है।
मैं अपनी स्टोरी कर रहा था।
Ayubia national park जाने के लिए अगर आप इस्लामाबाद से Travel करें तो आप murree रोड का इंतखाब करें। वैसे ये काफ़ी फेमस पिकनिक स्पॉट है और kpk में वाक़ है। यहाँ जाने के लिए आपको तकरीबन 90 किलोमीटर सफ़र तय करना होगा और आपको तकरीबन 2 घंटे का वक्त लगेगा। अभी मगरिब होने में 15 मिनट रह गए हैं जब हम ऊपर पहुँचे हैं, तो देखते हैं हम 15 मिनट में क्या क्या कर सकते हैं और चल के देखते हैं कि हमारे पास कितना टाइम है और क्या कुछ हो सकता है अंधेरा होने से पहले पहले। अभी एक फ़ायदा ये हो गया कि वाइट बर्फ़ जो है वो सफ़ेद रंग की है तो मुंह बड़े चिट्टे गोरे आ रहे हैं। वैसे लाइट काफ़ी कम हो चुकी है। मोरू ऊपर टॉप पे जब आप आ जाते हैं तो यहाँ पे आग सेकने के लिए सिस्टम रखा गया। भाईजान ये कितने पैसे हैं हाथ सेकने के? अच्छा, रेस्टोरेंट से जो आप खाना वगैरह खाते हैं, चाय वगैरह पीते हैं, तो आप आग के पास बिल्कुल बैठ सकते हैं। मेरे पीछे देख रहे हैं, यहाँ पे आप हाथ सेकें और ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसके चार्जेस नहीं हैं। अयूबिया टॉप पे बड़ी अच्छी चीज़ पहले सुनने को मिली है। और यहाँ पे देखें आप, टॉप के ऊपर हर तरफ बर्फ़ है और लोग यहाँ पे वैरायटियाँ मार रहे हैं या मेरे पीछे देख रहे हैं हर तरफ। और हम थोड़ा सा वॉक करते हुए आगे चलते हैं, देखते हैं आगे निज़ाम ज़िंदगी कैसा है।
साहब
वही है grip on trip वाले हैं।
जी जी जी,
सर क्या हाल है? ठीक ठाक है?
सर आपके हमने बड़े V-logs वगैरह देखे हैं, बड़े अच्छे आप बनाते हैं माशाल्लाह।
खैरियत खैरियत खैरियत। अच्छा thank you thank you. अच्छा मैं समझा मुझे मार पड़ने लगी है।
माशाल्लाह बहुत अच्छे देखे। नहीं नहीं, ये हमारे साथ भी आपने हमारे साथ सेल्फीज भी लेनी है, ठीक
नहीं सर बिल्कुल
ठीक हो गया सर,
है। पहले थोड़ी सी वीडियो में अपना थोड़ा सा जो है ना वो हमें इंट्रो भी कराए हमारा, मतलब अपने हिसाब से।
ओके। भाई हमें मिले हैं, बड़ी मौज मस्ती कर रहे थे, बड़ा एंजॉय कर रहे थे और माशाल्लाह इनको देख के लगता है कि यार ट्रिप के पैसे ऐसे पूरे होने चाहिए जैसे इन्होंने यहाँ पे किया ना, जो एक्टिविटीज़ कर रहे थे और फुल लाफ्टर दे रहे थे, और यही लाइफ होती है और यही मज़ा होता है।
बोले ਸਾਡੀ ਚੇਅਰ ਅੱਗੇ ਕਰ ਲਓ, ਅਸੀਂ ਚੱਲੇ ਆ ਫਿਰ।
नहीं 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 नहीं, चल शुक्र अल्लाह। हाँ grip on trip है तो उसमें ही आपका लिंक भी आ गया।
ऐसा करें मेरा व्हाट्सएप नंबर ले लें, मुझे लिंक व्हाट्सएप कर।
फैसिलिटीज़ के हिसाब से अगर बात करें तो अयूबिया में हर किस्म के नेटवर्क के मोबाइल सिग्नल आते हैं। यहाँ हर किस्म के होटल दस्तयाब हैं और अमूमन इनकी रेंज 3000 से स्टार्ट होती है। ट्रांसपोर्ट के हवाले से देखा जाए तो अयूबिया में आपको हर किस्म की ट्रांसपोर्ट बआसानी मिल जाती है। और दो काम बहुत ज़रूरी हैं जो कि मैंने अपने एक्सपीरियंस से सीखे हैं कि अयूबिया जाने के लिए आपके पास एक जैकेट का होना और दूसरा अम्ब्रेला या किसी रेनकोट का होना बहुत ज़रूरी है।
जो है ना वो मेरा फ्लैश डेड होने वाला, इतने ठंडे हो गए हैं। तो अभी हाथ सेक के निकलेंगे वापस। अयूबिया टॉप पे सीन अच्छा है, एक्टिविटीज़ आपने पहले भी मेरी एपिसोड में देखी थी, लेकिन तब मैं गर्मियों में आया था, अभी मैं आया हूँ सर्दियों में और बहुत खप आई है थे लोगों ने, लेकिन फैमिली के लिए नो डाउट बड़ा मज़ेदार सीन है। बच्चे यहाँ पे बहुत खुश हो रहे हैं आके। अब वो आवाज़ें लगा रहे हैं कि लिफ्ट का टाइम ख़त्म हो रहा है, चेयर लिफ्ट का टाइम ख़त्म हो रहा है, तो जितने भी लोग हैं सारे लाइन में लगे ताकि हम वापसी का करें। 5 बजे पैकअप टाइम है और 4 मिनट रह गए हैं 5 बजने में, तो चल के हम लाइन पे लगेंगे और फिर नीचे चल के कुछ खा लेंगे और शॉप्स वगैरह आपको दिखाएंगे इसी एपिसोड में कि नीचे किस किस चीज़ की शॉपिंग होती है और क्या क्या आपको मिलता है। बड़ा ही एक रोमानवी अफसानवी दियो मलाई दही की मलाई वाला मौसम हो गया, अंधेरा छा रहा है, बादल आ रहे हैं, हल्की हल्की स्नो वाला निज़ाम भी चल रहा है और लाइन में लग के नीचे चलते हैं, नीचे वाला बाजार चलते हैं, चेक करते हैं। अभी हम लोग टॉप से नीचे आ गए हैं और यहाँ पे एक बड़ी ज़बरदस्त शॉप है जहाँ पे बैंगन है, अंडे हैं, हरी मिर्चें हैं, समोसे हैं और 3 4 5 6 7 8 तरह की चिप्स है, पकौड़े हैं। और यहाँ पे हम ये लोग खाएंगे और फिर गाड़ी करवाएंगे
हमारा जो होटल है वो डोंगा गली में है, तो हमें अब वापस जाना है। तो सड़क से जाएंगे तो वो 8-12 किलोमीटर है भाईजान यहाँ से डोंगा गली,
सड़क से तकरीबन 12 से 13 किलोमीटर है और पैदल जाएंगे डूंगा गली 4 किलोमीटर।
4 वो हाँ, वहाँ से तो खैर अब नहीं जा सकते जहाँ से हो आए हम, तो अब गाड़ी करवा के जानी है हमने।
हाँ ये बात सही है।
तो यहाँ पे चाय पी के थोड़ा सा वार्म अप हो जाएं।
मोड़ीस ना।
अयूबिया में जहाँ से चेयरलिफ्ट स्टार्ट होती है वहीं एक शॉपिंग के लिए छोटा सा बाज़ार भी है, जहाँ से ड्राई फ्रूट और गिफ्ट्स की शॉपिंग की जा सकती है। इसके अलावा खाने के भी कई रेस्टोरेंट्स मौजूद हैं। ठंड प्रोग्राम की अगली एपिसोड में हम लोग सफ़र करेंगे murree रोड पर और जाएंगे murree और देखेंगे ये सड़क कैसी है और सर्दियों में यहाँ Travel का कैसा निज़ाम है। ये जानने के लिए आप Grip on Trip देखते रहें। और अगर आप pakistan का खूबसूरत तरीन ट्रैक देखना चाहते हैं तो यहाँ क्लिक करें। और अगर देखना चाहते हैं सल्तनत उस्मानिया का पहला शाही महल तो यहाँ क्लिक करें। Grip on Trip में मेरे साथ रहें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करें।